RAHUL GANDHI निडर है, RAHUL GANDHI सत्य है और सत्य के लिए वो लड़ रहे हैं। मौन सत्याग्रह इस सरकार के खिलाफ है जो अनसुनी है, गूंगी है, बहरी है, जो किसानों की आवाज़ नहीं सुनती है, जो युवाओं की परेशानी को नहीं समझती है, लेकिन वो भूल जाते हैं कि वो गांधी परिवार का बेटा है, इस मुल्क की मिट्टी का बेटा है। तो आज इस देश के तमाम सुरक्षा एजेंसीज हों, दूसरी एजेंसीज हों, सब पे कब्जा कर लिया गया है। आज जुडिशरी भी जो है शक के दायरे में है। ये गांधी का देश है। मौन रह के भी एक बड़ा मैसेज और एक बड़ा जवाब सरकारों को जाता है। सरकार को उखाड़ फेंकने का हम प्रण ले रहे हैं।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं JANHit AWAZ और मैं हूं आपके साथ ब्यूटी गिरी। अभी हम मौजूद हैं देश की राजधानी दिल्ली में, दिल्ली के JANTAR MANTAR पर, जहां पर, अ, एक जायजा लिया जा रहा है। यहां पर मौन सत्याग्रह होने वाला है जो कि Congress पार्टी करेगी। और वो पार्ट, अ, मौन सत्याग्रह क्यों होगा? क्योंकि RAHUL GANDHI की जो याचिका खारिज कर दी गई है उसी के खिलाफ सरकार के खिलाफ विरोध कर मौन, अ, प्रदर्शन किया जाएगा। उसको लेकर तमाम लोग यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि क्या कुछ इनका कहना है। अभी हमारे साथ मौजूद हैं Congress पार्टी के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष, उनसे हम बात करेंगे क्या कुछ उनका कहना है। सर, क्या, अ, सत्याग्रह जो आप कर रहे हैं उसका क्या, अ, अ,
स्वाभाविक है, मौन सत्याग्रह इस सरकार के खिलाफ है जो अनसुनी है, गूंगी है, बहरी है, जो किसानों की आवाज़ नहीं सुनती है, जो युवाओं की परेशानी को नहीं समझती है। और जब एक सांसद, सम्मानित सांसद RAHUL GANDHI जैसा नेता इस मुल्क के जब सवाल सामने रखता है तो उनको निजी तौर पे लिया जाता है, उनको प्रताड़ित करने की कोशिश की जाती है, लेकिन वो भूल जाते हैं कि वो गांधी परिवार का बेटा है, इस मुल्क की मिट्टी का बेटा है, जिस, जिस परिवार ने इस देश को बनाया है। तो आज इस देश के तमाम सुरक्षा एजेंसीज हों, दूसरी एजेंसीज हों, सब पे कब्जा कर लिया गया है। आज जुडिशरी भी जो है शक के दायरे में है, उसका भी दुरुपयोग हो रहा है। जिस तरह से PARLIAMENT के अंदर राहुल जी सवाल पूछते हैं, जवाब नहीं दिया जाता तो राहुल जी सड़कों पे उतरते हैं, देश में यात्रा लेके निकलते हैं। उद्देश्य एक ही था कि इन तमाम लोगों की परेशानियां, विभिन्न धर्म जाति के लोगों से मुलाकात करके उनके दर्द को सरकार के सामने रखना, सरकार को उस पर समाधान और हल करना चाहिए था, मरहम लगाना चाहिए था, बजाय ये करने को RAHUL GANDHI, RAHUL GANDHI जी पे शिकंजा कसने की कोशिश करते हैं, डराने की कोशिश करते हैं। पर मैं आपके चैनल से कहना चाहता हूँ, जनता के उस विश्वास पे कहना चाहता हूँ कि RAHUL GANDHI निडर है, RAHUL GANDHI सत्य है और सत्य के लिए वो लड़ रहे हैं।
सर, सबसे बड़ा सवाल ये है कि ब-, विपक्ष या सभी, सभी चीख चीख कर चिल्ला चिल्ला कर प्रधानमंत्री से सवाल पूछते हैं, प्रदर्शन करते हैं, फिर भी प्रधानमंत्री नहीं सुनते। आपका मौन सत्याग्रह सुन लेंगे?
अब आपने स्वयं ही कहा, एक तानाशाही शासक का चरित्र आपने बताया है और मैं धन्यवाद देता हूँ आपके चैनल को, JANHit AWAZ को, कम से कम आपने स्वीकार तो किया, नहीं तो कुछ चंद उद्योगपतियों की तरह कुछ बड़े चैनल इस तरह के जो मोदी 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 की परिभाषा को गाते रहते हैं, उनका गुणगान करते रहते हैं, महिमा मंडन करते रहते हैं। तो जो आपने कहा जो सुन नहीं रहा, तो स्वाभाविक है, हम गांधी को अनुसरण करने वाले लोग हैं, ये गांधी का देश है। मौन रह के भी एक बड़ा मैसेज और एक बड़ा जवाब सरकारों को जाता है। ये ये इस मुल्क के लोगों के बीच में मौन रहते हुए सरकार को हम हटाने का संकल्प ले रहे हैं। एक ऐसा शासक जो भाजपा और संघ के लिए काम करता है, चंद उद्योगपतियों के लिए काम करता है, तो स्वाभाविक है जब वो अनसुना करे बातों को तो Congress अपने पुराने उस आदर्श पे चलती आई है और उसी आदर्श पे हम ये मौन सत्याग्रह कर रहे हैं, सरकार को उखाड़ फेंकने का हम प्रण ले रहे हैं।
तो जैसा कि आपने सुना कि Congress पार्टी अब डट गई है कि सत्याग्रह करके और इस बीजेपी की जो सत्ता है उसको उखाड़ फेंकने का संकल्प लेके चल रही है। वहीं आपको बता दें कि RAHUL GANDHI की जो याचिका खारिज हो गई है उसको लेकर Congress पार्टी में खासा नाराज़गी है, क्योंकि Congress इनका यही कहना है कि मोदी नाम जो है इतना बड़ा कैसे हो गया कि एक एमपी को डिसक्वालीफाई कर दिया गया है। वहीं जुडिशरी पर कई सारे सवाल उठाए जा रहे हैं कि जुडिशरी को आ, अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। ये कई सारे सवाल हैं, जवाब आपको ढूंढना है। कैमरामैन आशीष के साथ मैं ब्यूटी गिरी, जनहित।